How to fix OnePlus app permission error problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है कैसे अपने वन प्लस की डिवाइस में app permission error problem solve कैसे कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपके ऐप परमिशन पे किसी भी तरीके का एरर आ जाते है, किसी भी तरीके का प्रॉब्लम आ जाते है, तो आपको क्या सॉल्यूशन करना चाहिए, कैसे आपको प्रॉब्लम सॉल्व करना है, ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो को अंत तक देखिए, जो भी सॉल्यूशन मैं आपको बताऊंगा उसको फॉलो करें तो आपके ऐप परमिशन एरर प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों बस अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों ऐप परमिशन एरर टैब होते हैं जब आपके ऐप्स में बग आ जाते हैं, तो आपको क्या करना चाहिए, आपको उस ऐप को अपडेट करना होता है। ठीक है, जैसे कि प्ले स्टोर में जाइए, मान लीजिए कोई भी ऐप एरर कर रहा है, ठीक है, कोई भी ऐप, आ, कोई किसी भी ऐप का परमिशन एरर हो रहा है, ठीक है, तो आपको वो ऐप जाके सर्च करना है प्ले स्टोर में। जैसे कि मान लीजिए मेरे पास माई एयरटेल ऐप भी है, ठीक है, यहाँ पे व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, Facebook किसी का भी ऐप एरर हो सकती है, परमिशन एरर। तो पहले आपको अपडेट करना है ऐप को। अपडेट करने के बाद आप चाहे तो चेक भी कर सकते हैं या फिर डायरेक्टली नेक्स्ट सॉल्यूशन कर सकते हैं। ठीक है, सेटिंग पर जाए। सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों आपको मिलेगा यहाँ पे ऐप्स एंड नोटिफिकेशंस। ठीक है, तो उसमें जाइए। उसमें जाने के बाद सी ऑल ऐप्स पर क्लिक कीजिए, उस ऐप को ओपन कीजिए जिस ऐप का परमिशन पे एरर हो रहा है। तो उस ऐप पे जाने के बाद आपको स्टोरेज ऑप्शन सेलेक्ट करना है, क्लियर स्टोरेज पर क्लिक करना है, उसके बाद ओके जो बटन है उसमें क्लिक कर देना है। ठीक है, जैसे ही ओके होगा तो आपके जो सारे डेटा है वो क्लियर हो जाएगा। एंड एंड परमिशन जाके चेक करें, आपके परमिशंस को यहाँ पे सारे के सारे अलाउ कर दीजिए। ठीक है, तो सारे जो परमिशन से आपका यहाँ पे इस तरीके से अलाउ होना चाहिए। तो चाहे दोस्तों आपके ऐप, ठीक है, इंस्टाग्राम, Facebook, व्हाट्सएप जो भी है, आप इस सॉल्यूशन को फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों लिखा हुआ है remove permission if app isn't use, तो आपको ये सेटिंग नहीं करना है। ठीक है, इस सेटिंग को बंद करके रखना है। अगर ये सेटिंग इनेबल रहेगा तो आपके ऐप परमिशन पे प्रॉब्लम आता रहेगा। ठीक है, तो ये सॉल्यूशन को फॉलो करें, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। बाय एनी चांस अगर आपको ये प्रॉब्लम आते रहते हैं तो आपको क्या करना है, मोबाइल को एक बार सेफ मोड पे रिबूट कर लीजिए। पावर बटन पे प्रेस एंड होल्ड कीजिए, पावर ऑफ के जो बटन है उसमें दो सेकंड टैप करके रखिए, आपको मिलेगा reboot to safe mode, okay करके रिबूट कर दीजिए, ठीक है। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपके मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है तो सिस्टम पर जाके सिस्टम अपडेट कर दे और मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट कर दीजिए, आपके प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने app permission error problem solve कर सकते हैं। अगर दोस्तों फिर भी आपका ऐप जो है मिसबिहेव करते हैं तो उस ऐप को अनइंस्टॉल करके री इंस्टॉल कीजिए, ठीक है। तो ये करने से आपका ऐप परमिशन एरर फिक्स हो जाएगा। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.